गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, इस वीडियो का टॉपिक रहने वाला है चैप्टर नंबर वन और इस टॉपिक का नाम है टाइम एंड टेंस। और इस चैप्टर को हम लोग कवर कर रहे हैं plus two British English grammar and composition से, और इसके राइटर हैं डॉक्टर अशोक कुमार सिंह। ये प्लस टू के लिए one of the best book है। तो बिना किसी देरी के हम शुरू करते हैं। Let's begin our first chapter, time and tense. Time समय तथा टेंस काल दो स्वतंत्र शब्द हैं। मतलब टाइम और टेंस ये दो अलग-अलग वर्ड हैं। इनमें अंतर भी है तथा संबंध भी। इन दोनों के बीच में डिफरेंसेस है और रिलेशन भी है। टाइम, टाइम एक नॉन ग्रामेटिकल टर्म है। टाइम का संबंध ग्रामर से नहीं है, यह कहने का मतलब ये है। यह डिक्शनरी का एक सामान्य शब्द है। डिक्शनरी में आप जनरल वर्ड इसको कह सकते हो। इससे गुजरने वाले दिनों डेज, महीनों मंथ्स, वर्षों ईयर्स का बोध होता है। टाइम एक नॉन ग्रामेटिकल टर्म है। ये डिक्शनरी का एक सामान्य शब्द है। इससे गुजरने वाले जो दिन होते हैं, महीने होते हैं, वर्ष होते हैं, ये सारा चीज़ का बोध होता है। यह एक यूनिवर्सल कंसेप्ट, विश्वव्यापी धारणा है। मतलब इसको सारे विश्व में इसी रूप में देखा जाता है। पूरे विश्व में इसे तीन भा-, भागों में, वर्गों में बांटा गया है। टाइम को तीन काइंड्स में बांटे गए हैं। पहला है पास्ट, भूत, दूसरा है प्रेजेंट यानी वर्तमान, तथा सी फ्यूचर, तीसरा है फ्यूचर भविष्य। यह भाषा से स्वतंत्र है, ये भाषा से, लैंग्वेज से बिल्कुल अलग है। द वर्ड, ये जो शब्द है टाइम, स्टैंड्स फॉर, ये यूज किया जाता है फॉर ए कंसेप्ट, एक विचार के लिए, एक अवधारणा के लिए, विद विच, जिससे ऑल मैनकाइंड इज फैमिलियर, सारे मानव जाति परिचित हैं। डिवाइडेड इनटू, इसको बांटा गया है past, present and future, past, present और फ्यूचर में। It is something independent of language, और ये वो चीज़ है जो लैंग्वेज से बिल्कुल इंडिपेंडेंट है, फ्री है, स्वतंत्र है। और इस लाइनों को लिया गया है ए एस हॉर्नबाई का लिखा हुआ एक वर्क है, मतलब बुक है, guide to patterns and uses in English, page number 78 से। इसके आगे बढ़ते हैं।
अब टेंस के बारे में थोड़ा सा समझते हैं। टेंस एक ग्रामेटिकल टर्म है। टाइम एक नॉन ग्रामेटिकल टर्म था, लेकिन टेंस एक ग्रामेटिकल टर्म है। यह डिक्शनरी का सामान्य शब्द नहीं है, लेकिन टाइम एक डिक्शनरी का सामान्य शब्द था। यह वर्ब का रूप है जो समय बताता है। टेंस जो है वर्ब का क्रिया का रूप है जो समय बताता है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि टेंस से वर्ब के रूपों के समूह का बोध होता है। टेंस से वर्ब के रूपों के समूह का बोध होता है जो पास्ट, प्रेजेंट या फ्यूचर में किसी खास समय बिंदु या समय की अवधि को दर्शाता है। A set of verb, tense जो है सेट ऑफ वर्ब फॉर्म्स होते हैं that indicate, जो सूचित करते हैं अ पार्टिकुलर पॉइंट, एक खास बिंदु को इन टाइम या समय को, और period of time in the past, कि वह समय है पास्ट में है, प्रेजेंट में है या फ्यूचर में है, उसी को टेंस कहते हैं। ठीक है, टेंस क्या है? सेट ऑफ वर्ब फॉर्म्स है जो इंडिकेट करता है पार्टिकुलर पॉइंट इन टाइम और पीरियड को, टाइम में पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर में। ठीक है, और इस लाइन को लिया गया है Collins Cobuild English grammar page number 245 से। टेंस न तो यूनिवर्सल कंसेप्ट है और ना ही भाषा से स्वतंत्र है, जबकि टाइम जो है यूनिवर्सल कंसेप्ट था और भाषा से उसका लिंक था, लेकिन ये उसके अपोजिट है। यह भिन्न भिन्न भाषाओं में भिन्न भिन्न हो सकता है। टेंस जो है अलग अलग लैंग्वेजेस में ये अलग अलग तरीके के हो सकते हैं। उदाहरणार्थ हिंदी तथा अंग्रेजी भाषा को ले। उदाहरण के लिए अगर आप हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज को लेते हैं, हिंदी में क्रिया के अंत में गा, गे, गी का प्रयोग होता है, जैसे जाएगा, जाओगे, जाएंगे, जाएगी। क्रिया के गा, गे, गी वाले रूपों को हम फ्यूचर टेंस, भविष्यकाल रूप कहते हैं। किंतु अंग्रेजी में क्रिया वर्ब का फ्यूचर टेंस रूप नहीं होता है। कहने का तात्पर्य है कि हिंदी में फ्यूचर टेंस है जबकि इंग्लिश में फ्यूचर टेंस नहीं है। यही कारण है कि कुछ मॉडर्न ग्रामेरियंस ने टेंस को दो ही वर्गों में बांटा है।
English has two tenses. Modern grammarians जो है वे कहते हैं कि टेंस दो ही तरह के हैं, एक है प्रेजेंट टेंस और दूसरा है पास्ट टेंस। ये लोग फ्यूचर टेंस के लिए कोई जगह नहीं दिए और इस बात को tense has two English has two tenses, present tense और पास्ट टेंस, ये कहाँ से लिया गया है? इस बात को लिया गया है Randolph Quirk and others, a grammar of contemporary English से लिया गया है। इसके आगे there is no future tense in modern English. Modern English में फ्यूचर टेंस है ही नहीं। बट फॉर कन्वीनियंस, लेकिन सुविधा के लिए we often use, अक्सर हम यूज करते हैं ये टर्म है फ्यूचर सिंपल का डिस्क्राइब करने के लिए। और फ्यूचर सिंपल का क्या रूल है? विल या शैल लगेगा प्लस बेयर इन्फिनिटिव। और इस चीज़ को कहाँ से लिया गया है? थॉमसन मार्टिनेट का एक वर्क है, बुक है, a practical English grammar, page number 187 से लिया गया है। किंतु ट्रेडिशनल ग्रामर में, पारंपरिक ग्रामर में टेंस को तीन वर्गों में बांटा गया है, यानी पुराने grammar, past tense, present tense तथा फ्यूचर टेंस। टेंस बताता है कि कोई कार्य, एक्शन या स्थिति, स्टेट पास्ट में थी, प्रेजेंट में है या फ्यूचर में होगी। टेंस यह भी बताता है कि कोई कार्य या स्थिति पूर्ण थी, है या होगी, या जारी थी, है या रहेगी। वर्ब को परिवर्तित कर, जैसे teach, taught, drive, drove, laugh, laughed या सहायक क्रियाओं को जोड़कर, जैसे will teach, is teaching, has taught, had taught, tense बनाए जाते हैं। अब देखते हैं आगे क्या है। अतः उपरोक्त तथ्यों से यह बिल्कुल स्पष्ट हो जाता है कि टाइम तथा टेंस दोनों एक नहीं है, किंतु दोनों में संबंध है। हमने ये देखा कि टाइम और टेंस ये अलग-अलग चीज़ें हैं और फिर इनमें कुछ संबंध भी है, क्योंकि टेंस का प्रयोग टाइम बताने के लिए होता है। टेंस का प्रयोग टाइम बताने के लिए होता है। ये कुछ एग्जाम्पल्स है। She lived here from 1990 to 2007। वह रही यहाँ 1990 से लेकर के 2007 तक, ठीक।
तो यहाँ पे पास्ट टेंस है और ये पास्ट टाइम को बता रहा है। She is reading a book, वह किताब पढ़ रही है। ये प्रेजेंट टेंस है और ये प्रेजेंट टाइम है। They will come tomorrow, वे लोग कल आएँगे। ये फ्यूचर टेंस है और फ्यूचर टाइम है। तो हम यहाँ देख रहे हैं कि टेंस का संबंध टाइम से है। प्रेजेंट टेंस प्रेजेंट टाइम को बता रहा है, पास्ट टेंस पास्ट टाइम को बता रहा है, फ्यूचर टेंस फ्यूचर टाइम को बता रहा है। इन तीनों वाक्यों में पास्ट टेंस से पास्ट टाइम, प्रेजेंट टेंस से प्रेजेंट टाइम तथा फ्यूचर टेंस से फ्यूचर टाइम का बोध होता है। किंतु अधिकांश टेंसेस का प्रयोग एक से अधिक अर्थ या टाइम का बोध कराने के लिए होता है। जैसे we live on earth, हम पृथ्वी पर रहते हैं। यहाँ पे प्रेजेंट टेंस है, पास्ट टाइम है, प्रेजेंट टाइम है, फ्यूचर टाइम है, ठीक है। यानी कहने का मतलब है पृथ्वी पर रहने का जो काम है ये आज भी हो रहा है, पहले भी होता था, आने वाले दिनों में भी होगा, है ना। इस वाक्य में लीव क्रिया का प्रयोग सिंपल प्रेजेंट टेंस में है, किंतु यह पास्ट, प्रेजेंट तथा फ्यूचर तीनों ही समय को निर्दिष्ट करता है। धरती पर रहने का हमारा काम पास्ट में था, प्रेजेंट में है और फ्यूचर में होगा। फिर निम्नलिखित वाक्यों को देखें जिनमें प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का प्रयोग प्रेजेंट टाइम तथा फ्यूचर टाइम के लिए है। She is reading a story, वह कहानी पढ़ रही है। यहाँ पे आपको प्रेजेंट टेंस नज़र आता है और प्रेजेंट टाइम नज़र आता है। Meera is going to buy a car, Meera एक कार खरीदने जा रही है। यहाँ पे आप देखो प्रेजेंट टेंस है लेकिन टाइम क्या है, फ्यूचर है। फिर निम्नलिखित वाक्यों को देखें जिनमें सिंपल पास्ट टेंस का प्रयोग प्रेजेंट टाइम, पास्ट टाइम तथा फ्यूचर टाइम के लिए है। I had no money yesterday, मेरे पास कल पैसे नहीं था। तो यहाँ पे पास्ट टेंस देख रहे हो, पास्ट टाइम देख रहा है। If I had money now, यदि अभी मेरे पास पैसा होता, I would help you, मैं तुम्हारी मदद करता। तो यहाँ पे पास्ट टेंस है और प्रेजेंट टाइम की बात हो रही है।
If I had no money tomorrow, यदि मेरे पास कल पैसा नहीं होगा, I would sell my bicycle, मैं अपनी साइकिल बेच दूँगा। यहाँ पे आप देखो पास्ट टेंस है और फिर फ्यूचर टाइम की बात हो रही है। अतः यह आवश्यक नहीं कि वर्ब यदि प्रेजेंट टेंस में हो तो प्रेजेंट टाइम का बोध होगा, और वर्ब यदि पास्ट टेंस में है तो पास्ट टाइम का बोध होगा। हमें वर्ब के टेंस तथा उसके प्रयोगों की बारीकियों को भलीभांति समझना होगा। अब है काइंड्स ऑफ टेंसेस, यानी टेंस के प्रकार। ट्रेडिशनल ग्रामर के अनुसार टेंस तीन प्रकार के हैं। पहला है प्रेजेंट टेंस, दूसरा है पास्ट टेंस, तीसरा है फ्यूचर टेंस। इनमें से प्रत्येक के चार भेद हैं। Present tense, simple present tense या प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस या प्रेजेंट नॉन प्रोग्रेसिव टेंस। ये तीन नाम है present indefinite tense, simple present tense के तीन नाम। एक तो ये सिंपल प्रेजेंट टेंस खुद, दूसरा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस खुद, और ये तीसरा प्रेजेंट नॉन प्रोग्रेसिव टेंस। इस टेंस में वाक्य की बनावट क्या होती है? सब्जेक्ट रहता है, वर्ब का पहला रूप या वर्ब का पांचवा रूप होता है। जैसे I read, तो आई आपका सब्जेक्ट है, रीड वर्ब का पहला रूप है। ही सिंग्स, तो ही आपका सब्जेक्ट है और सिंग्स जो है वर्ब का पांचवा रूप है। ठीक है। We eat, तो वी आपका सब्जेक्ट हो जाता है, ईट आपका वर्ब का पहला रूप हो जाता है। इसके आगे she dances, she verb subject हो जाता है और डांसेस वर्ब का पांचवा रूप हो जाता है। You play, you subject हो जाता है, प्ले वर्ब का पहला रूप हो जाता है। मोहन विप्स, मोहन सब्जेक्ट हो जाता है, विप्स वर्ब का पांचवा रूप हो जाता है। दे राइट, दे आपका सब्जेक्ट हो जाता है, राइट जो है वर्ब का पहला रूप हो जाता है। इसके बाद सीता सब्जेक्ट और क्राई जो है वर्ब का पांचवा रूप हो जाता है। तो हमने देखा कि प्रेजेंट टेंस में और उसमें सिंपल प्रेजेंट टेंस या प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस या प्रेजेंट नॉन प्रोग्रेसिव टेंस में सब्जेक्ट नजर आता है, वर्ब का पहला रूप नजर आता है या वर्ब का पांचवा रूप नजर आता है। अब दूसरा देखते हैं, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस या प्रेजेंट इम्परफेक्ट टेंस या प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस। तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस के भी तीन नाम होते हैं, present continuous tense, present imperfect tense या प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस।
इस टेंस में वाक्य की बनावट subject plus is are am plus V four रहता है। जैसे I am reading, तो आई सब्जेक्ट हो जाता है, is M R तीनों में से कोई एक चाहिए तो आई के साथ एम लग गया, अब वर्ब फोर हो गया रीड का रीडिंग। यहाँ पे वी आर ईटिंग, तो वी हो गया सब्जेक्ट, we के साथ आर लग गया, अब वर्ब फोर हो गया ईटिंग। इसके आगे है you are playing, तो यू हो गया आपका सब्जेक्ट, are हो गया आपका हेल्पिंग वर्ब और प्लेइंग हो गया we four. इसके बाद है they are writing, तो दे हो गया सब्जेक्ट, is M R तीनों से कोई एक लगाना है तो आर लग गया और वर्ब फोर हो गया राइटिंग। इसके आगे है he is singing, तो ही हो गया सब्जेक्ट, is M R में से कोई एक चाहिए तो ही के साथ हो गया इज और वर्ब फोर हो गया सिंगिंग। उसी तरह she is dancing, Mohan is weeping, Sita is crying. इसके आगे तीसरा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस या present perfect non progressive tense. इस टेंस में वाक्य की बनावट सब्जेक्ट प्लस हैज या है प्लस भी थ्री होता है। तो यहाँ पे आई हो गया सब्जेक्ट, हैज या हैव लगाना है, हैव या हैज कोई एक, तो आई के साथ have, we three जो है रीड का रीड रेड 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 होता है, स्पेलिंग सेम रहता है लेकिन रेड पढ़ते हैं, है ना। आगे है we have eaten, तो वी हो गया सब्जेक्ट, तो वी के साथ have, I ईट का भी थ्री ईटन। उसी तरह आगे है you have helped, they have written, he has sung, she has danced, Mohan has wept, Sita has cried. इसके आगे जो है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस या प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव टेंस, इसमें जो है आपको नज़र आएगा सब्जेक्ट प्लस हैव या has plus been plus V four. जैसे I have been reading, तो आई हो गया सब्जेक्ट, तो हैव या हैज कोई एक लगाना है तो आई के साथ हैव, उसके बाद बीन लगाएगा, लगाया जाएगा, उसके बाद वर्ब फोर हो गया रीडिंग। इस तरह से दूसरा है we have been eating, we have been playing, they have been writing. इसके आगे he has been singing, he has been dancing, Mohan has been weeping, Sita has been crying. इसके बाद हम पहुंचते हैं पास्ट टेंस में।
सिंपल पास्ट टेंस कहिए या पास्ट इंडेफिनिट टेंस कहिए या पास्ट नॉन प्रोग्रेसिव टेंस कहिए, सब नाम एक ही है। इसमें आप देखोगे सब्जेक्ट रहता है, उसके बाद वर्ब का दूसरा रूप। जैसे आई सब्जेक्ट हो गया, रीड का second form read, we subject हो गया, एट सेकेंड फॉर्म ईट का। उसी तरह you played, they wrote, she he sang, she danced, Mohan wept, Sita cried. इसके आगे है आपका पास्ट कंटिन्यूअस टेंस या पास्ट इम्परफेक्ट टेंस या पास्ट प्रोग्रेसिव टेंस। इसमें आप देखते हो कि सब्जेक्ट रहता है, वोज या वर रहेगा, उसके बाद वर्ब का चौथा रूप। आई हो गया सब्जेक्ट, वोज या वर कोई एक चाहिए तो आई के साथ वोज हो गया। अब वर्ब फोर है रीड का रीडिंग। इसके आगे we were eating, you were playing, they were writing, he was singing, she was dancing, Mohan was weeping, Sita was crying. आगे है पास्ट परफेक्ट टेंस या past perfect non progressive tense. इसमें आप देखते हो सब्जेक्ट रहता है, हैड रहता है, उसके बाद वर्ब का तीसरा रूप। आई हो गया सब्जेक्ट, हैड हो गया और रीड का थर्ड फॉर्म हो गया रीड रेड रेड, ठीक। उसके बाद वी हो गया सब्जेक्ट, हैड हो गया आपका हेल्पिंग वर्ब जो चाहिए और ईट का थर्ड फॉर्म ईटन। आगे है you had played, they had written, he had sung, she had danced, Mohan had wept, Sita had cried. अब जो है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस या पास्ट परफेक्ट प्रोग्रेसिव टेंस। इसमें आप देखते हो सब्जेक्ट रहता है, उसके बाद हैड बीन रहता है, उसके बाद वर्ब फोर रहता है। तो यहाँ पे आई हो गया आपका सब्जेक्ट, हैड बीन लगाना है, हैड प्लस बीन तो हैड बीन हो गया, वर्ब फोर हो गया रीडिंग, ठीक। उसके आगे we had been eating, उसके बाद है you had been playing, they had been writing, he had been singing, she had been dancing, Mohan had been weeping, Sita had been crying. इसके बाद है फ्यूचर टेंस। इसको आप सिंपल फ्यूचर टेंस कहिए या फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस कहिए या फ्यूचर नॉन प्रोग्रेसिव टेंस कहिए। इसमें आप देखते हो सब्जेक्ट रहता है, शैल या विल रहता है, प्लस वर्ब का पहला रूप। तो आई हो गया सब्जेक्ट, शैल या विल कोई एक लगेगा तो आई के साथ मान लीजिए शैल लग गया तो वर्ब वन रीड हो गया। उसी तरह we shall eat, you will play, they will write, he will sing, she will dance, Mohan will weep, Sita will cry. अब इसके आगे है फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस या फ्यूचर इम्परफेक्ट टेंस या फ्यूचर प्रोग्रेसिव टेंस।
इसमें आप देखोगे सब्जेक्ट रहता है, शैल या विल होता है, उसके बाद बी होता है, उसके बाद वर्ब का चौथा रूप। जैसे यहाँ सब्जेक्ट हो गया आई, शैल या विल कोई एक लगाना है तो मान लीजिए आई के साथ शैल लग गया, उसके बाद बी तो लगाना ही है और वर्ब फोर रीड का रीडिंग, ठीक है। आगे है we shall be eating, you will be playing, they will be writing, he will be singing, she will be dancing, Mohan will be weeping, Sita will be crying. इसके बाद है फ्यूचर परफेक्ट टेंस या future perfect non progressive tense. इसमें आप देखोगे सब्जेक्ट रहता है, शैल या विल रहता है, उसके बाद हैव रहता है, उसके बाद वर्ब का तीसरा रूप। आई हो गया सब्जेक्ट, शैल या विल कोई एक लगेगा तो शैल हो गया, उसके बाद हैव हो गया और रीड का वर्ब थ्री रेड हो गया, है ना। दूसरा है we shall have eaten, you will have played, they will have written, he will have sung, she will have danced, Mohan will have wept, Sita will have cried. इसके आगे फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस या फ्यूचर परफेक्ट प्रोग्रेसिव टेंस। इसमें आप देखोगे सब्जेक्ट रहता है, शैल या विल होता है, उसके बाद हैव रहता है, उसके बाद बिन रहता है, उसके बाद वर्ब का चौथा रूप। यहाँ पे आई हो गया सब्जेक्ट, शैल या विल कोई एक लगाना है तो शैल हो गया, उसके बाद हैव चाहिए तो यहाँ पे हैव है, उसके आगे बीन चाहिए तो बीन है। अब वर्ब फोर हो गया रीडिंग। आगे है we shall have been eating, you will have been playing, they will have been writing. इसके आगे he will have been singing, she will have been dancing, Mohan will have been weeping, Sita will have been crying. इस तरह से इसका ये पार्ट वन ख़त्म। फिर पार्ट टू इसका आएगा, उसमें हम लोग बाकी जो है इस चैप्टर्स को देखेंगे, ठीक है। तब तक के लिए bye, have a good day, thank you.